Good morning everyone, welcome back to new vlog. तो आज हो गया है मंडे और जैसे कि आप सबको मैंने बताया कि आजकल मेरे दिन की शुरुआत बहुत जल्दी हो जाती है। तो अभी सुबह के छः बज रहे हैं और मेरे साथ साथ ही स्वास्तिक भी उठ जाता है। जैसे मैं उठती हूँ वैसे ही पाँच मिनट के अंदर वो भी उठ जाता है, तो इस वजह से हस्बैंड को भी उठना पड़ता है। फिर हम दोनों लोग मिलके काम करते हैं घर के, और अगर स्वास्तिक थोड़ा सा इरिटेट होता है तो फिर हस्बैंड उसको पकड़ लेते हैं और फिर मैं बाकी घर के काम स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले एक गिलास गुनगुने पानी से दिन की शुरुआत करेंगे और उसके बाद लंच और ब्रेकफास्ट की तैयारी करेंगे। तो लंच के लिए ना एक्चुअली मैंने राजमा रात को थोड़ा सा बॉईल तो किया था लेकिन वो अच्छे से पक नहीं पाए थे, तो मैं इसको दोबारा सीटी लगाऊंगी। तो रात को थोड़ा बहुत प्री प्रेप करके रखो तो मॉर्निंग में काफ़ी आसानी हो जाती है और घर के सारे काम जल्दी जल्दी हो जाते हैं। और यहाँ पे मैंने एक तरफ जीरा वाटर रखा है बॉईल करने के लिए, क्योंकि आफ्टर डिलीवरी जीरा वाटर अच्छा रहता है, मिल्क प्रोडक्शन भी अच्छा होता है इससे और आ, पेट भी साफ़ रहता है। तो इसीलिए मैं डेली एक गिलास जीरा वाटर ज़रूर लेती हूँ। तो इसको मैं बॉईल करके हल्का गुनगुना करूँगी, उसके बाद पीऊँगी। तो तब तक मैं दूसरे काम निपटा लेती हूँ अपने। तो थर्मोस्टील का बोतल मैंने फिल करके रख दिया है गुनगुने पानी के साथ, और जितने भी धुले वाले बर्तन थे वो भी रखूँगी। उससे पहले मैं दलिया रख देती हूँ। दलिया मैं रात भर भिगो के रखती हूँ तो मॉर्निंग में मुझे कुकर में बॉईल नहीं करना पड़ता, मैं कढ़ाई में सिर्फ गर्म पानी डाल के बॉईल कर लेती हूँ और 10 मिनट के अंदर दलिया भी पक जाता है। फिर उसके बाद मैं उसमें दूध डालती हूँ। तो मॉर्निंग में तो मेरा यही ब्रेकफास्ट रहता है। तो दो तीन महीने से लगभग मैं मॉर्निंग में दलिया ही लेती हूँ और मुझे अच्छा भी लगता है। अब इसकी हैबिट हो चुकी है मुझे। और दलिया में डालने के लिए मैं ड्राई फ्रूट्स ऐड करूँगी। तो ड्राई फ्रूट्स में मैं किशमिश लेती हूँ और बादाम, चार पाँच दाने बादाम के, उनको कूट के ऐड कर लेती हूँ। मुझे काजू उतने अच्छे नहीं लगते हैं दलिया के साथ, तो मैं काजू ऐसे ही खा लेती हूँ कभी कभार दूध के साथ। बाकी बादाम और किशमिश मैं दलिया में डाल के लेती हूँ और हस्बैंड को मैं बादाम सोक करके देती हूँ मॉर्निंग में, तो भिगोए हुए बादाम वो खाते हैं और मैं इस तरह से कूट के लेती हूँ। मीनवाइल जब तक दलिया पकेगा और राजमा में सीटी आएगी तो इस टाइम को मैं यूटिलाइज़ करूँगी और ये जो रात के धुले वाले बर्तन थे तो ये मैं रख लूँगी अपनी अपनी जगह पे और ये बास्केट खाली कर दूँगी, क्योंकि मॉर्निंग में इसके बाद भी कई सारे बर्तन हो जाते हैं, तो इसलिए टाइम को यूटिलाइज़ करना होता है। तो इसीलिए ना सबसे पहले मैं दलिया रख देती हूँ बॉईल करने के लिए, ताकि जब तक मैं बाकी काम करूँगी तो तब तक दलिया जो है पक जाएगा और उतना टाइम मेरा बच जाएगा काफ़ी। तो इस वजह से और बर्तन रखने के बाद मैं चावल भिगो के रख लूँगी, क्योंकि चावल मैं बॉईल करके बनाती हूँ तो आधे एक घंटे के लिए मैं चावल को भिगो के रख लेती हूँ, उससे चावल जल्दी पक जाते हैं। बाद में सिर्फ उसमें गर्म पानी डाल के दस मिनट के लिए मैं बॉईल लगा लेती हूँ और चावल बहुत ईजीली पक जाते हैं। तो आज मैं राजमा की एक बहुत ही अच्छी सी रेसिपी भी शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ में। वैसे राजमा मैं दूसरे तरीके से बनाती हूँ, बहुत ही सिंपल तरीके से।
आज मैंने सोचा थोड़ा डिफरेंट स्टाइल में तैयार करते हैं राजमा ग्रेवी और उसकी रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूँगी। तो इसके लिए मैंने सरसों का ऑयल लिया है करीबन दो तीन टेबलस्पून और इसमें एक चम्मच जीरा डाला है, साथ में तीन से चार लहसुन की कलियाँ डाली हैं और इसके अलावा दो मीडियम साइज़ के प्याज जिनको मैंने रफली चॉप कर लिया है वो ऐड करूँगी। और हरी मिर्च मैंने सिर्फ एक डाली है क्योंकि आजकल हम लोग बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना नहीं बनाते हैं। तो इन सबको मैं ऐड कर दूँगी। थोड़ा सा इनको भून लेंगे चार से पाँच मिनट तक। बहुत ज़्यादा गलाने की, बहुत ज़्यादा ब्राउन करने की इसमें ज़रूरत नहीं होती है। तो थोड़े से ये ब्राउन हो जाएं तो इसके बाद मैं इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर, इनको भी मैंने रफली चॉप किया था, ऐड कर दूँगी और पाँच सात मिनट के लिए मैं ढक के पका दूँगी जब तक टमाटर थोड़ा सा सॉफ्ट नहीं हो जाता और इनकी स्किन उतरना स्टार्ट नहीं होती है। तो यहाँ पे टमाटर जो है सॉफ्ट हो गए थे और हल्के से पकना स्टार्ट हो गए थे, तो मैं इनको फ्लेम ऑफ करके उतार लूँगी और ठंडा उनके इनकी प्योरी तैयार कर लेंगे। तो दूसरी तरफ इसका मसाला रेडी करते हैं ग्रेवी बनाने के लिए। तो आ, सेम कढ़ाई में मैंने दो तीन टेबलस्पून सरसों का ऑयल ले लिया है और इसके बाद मैं इसमें डायरेक्टली सूखे मसाले ऐड करूँगी। तो मसालों में सबसे पहले हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर और करीबन एक टीस्पून मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है। और तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ मसाले एकदम से जल जाते हैं। तो जब हल्का गर्म था तभी मैंने डाले हैं। और यहाँ पे करीबन मैंने एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। तो ये सब ऐड कर लेंगे, अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद मैंने जो टमाटर प्याज की प्योरी बना के तैयार की थी वो ऐड करेंगे। मसाले के साथ इसको पका देंगे। यहाँ पे प्योरी को अच्छे से पकाना है जब तक एकदम सूखी नहीं हो जाती है, मतलब ड्राई करना है इसको अच्छे से और ऑयल एकदम सेपरेट दिखना चाहिए इसमें से। तो इसको पकने में काफ़ी टाइम लग सकता है, करीबन आठ से दस मिनट तक मैंने इसे ढक के पकाया था। और इसका कुकिंग प्रोसेस थोड़ा सा फास्ट हो जाए इसके लिए मैंने इसमें डाल दिया है नमक और थोड़ा सा टेस्ट इन्हेंस करने के लिए मैंने यहाँ पे कैच का राजमा मसाला डाला है। आप इसको ज़रूर डालना। करीबन एक टीस्पून मैंने यहाँ पे यूज़ किया है और इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है राजमा में। मैं हमेशा यूज़ करती हूँ जब भी राजमा बनाती हूँ। तो इस तरीके से मैंने पहली बार बनाए थे राजमा और ये बहुत टेस्टी बने थे। भले ही मैं राजमा, छोले, चने अभी नहीं खा रही हूँ, बस मैंने थोड़ा सा टेस्ट किया था। ये सब चीज़ें मैं चार पाँच महीने के बाद ही स्टार्ट करूँगी, अभी तो मैं नहीं खा रही हूँ। मैंने ये सिर्फ हस्बैंड के लिए बनाया था। तो आपने देखा मसाला अच्छे से रेडी हो गया था, ऑयल सेपरेट होना स्टार्ट हो गया था और कढ़ाई से चिपकना बंद हो गया था। तो यहाँ पे अब मैंने जो राजमा बॉईल किए थे, राजमा मैंने एक्चुअली ना तेज़ पत्ता, काले मिर्च और लौंग डाल के बॉईल किया था, इसीलिए मैंने ग्रेवी बनाते टाइम कोई भी खड़े मसाले का यूज़ नहीं किया। तो इसलिए आप भी ऐसा कर सकते हैं, बॉईल करते टाइम ही खड़े मसाले डाल सकते हैं जो जो आपको पसंद है, दालचीनी, तेज़ पत्ता, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, आप कुछ भी डालिए टेस्ट के अकॉर्डिंग जो आपको पसंद है, और डाल के बॉईल कर लीजिए। फिर बाद में उसको निकाल दो ताकि खाते टाइम ना लगे। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड करके राजमा में मैं बॉईल लगा लूँगी पाँच मिनट के लिए और राजमा मसाला बन के रेडी हो जाएगा।
तो दूसरी तरफ टिफ़िन बॉक्स में देने के लिए यहाँ पे मैं दही ऐड कर रही हूँ। तो प्लेन दही वैसे तो अच्छी लगती है, लेकिन कई बार थोड़ा सा चटपटा उसको बना लो ना और उसका टेस्ट बढ़ जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है मैंने कश्मीरी, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर आजकल मैंने बना के रखा हुआ है जीरा पाउडर, क्योंकि गर्मियों में रायते वगैरह दही में यूज़ आ जाता है। थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट और थोड़ा सा मैंने प्लेन सॉल्ट डाला है। तो बस ये प्लेन रायता बन चुका है टिफ़िन बॉक्स में पैक करने के लिए। तो विद इन थर्टी फोर्टी मिनट्स सारा खाना बन के रेडी हो चुका है और यहाँ पे चाय टाइम हो गया है, क्योंकि आजकल हम लोग ना मॉर्निंग में चाय लेते हैं और कई दिनों से आदत हो चुकी है। वैसे हम लोग पहले नहीं लेते थे, लेकिन आजकल सुबह जल्दी उठ जाते हैं और उसके बाद कई सारे काम हो जाते हैं ना घर के, तो बॉडी को एनर्जेटिक रखने के लिए एक एक कप चाय की तो बनती है। और वैसे भी हम लोग नाश्ता नौ बजे के बाद में करते हैं, तो तब तक एक कप चाय से काम चल जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर राजमा में भी बॉयल आ गया है। इसकी ग्रेवी कितनी अच्छी लग रही है, कलर काफ़ी अच्छा आ गया है, ऑयल सरफेस पे दिखना स्टार्ट हो गया है। तो राजमा मसाला बनके रेडी हो चुका है। आप चाहे तो सबसे लास्ट में मैं इस इसमें हल्का सा गरम मसाला भी डाल सकते हैं। मैं अभी इसमें नहीं डाली, मैंने स्किप कर दिया है गरम मसाला पाउडर। मैं सिर्फ यहाँ पे हरे धनिया के साथ इसको गार्निश कर लूँगी। तो बस बहुत ही बढ़िया सी Tifin Box recipe बनके तैयार हो गई है। इस तरह से राजमा बना के एक बार ट्राई ज़रूर करना। तो किचन के ऑलमोस्ट सारे काम मेरे कंप्लीट हो चुके हैं। अब बस मुझे ब्रेकफास्ट बनाना है, बाकी सारा काम मैंने डन कर लिया है। ब्रेकफास्ट में पराठे सेकूँगी गर्मा गर्म जब हस्बैंड रेडी हो जाएंगे ऑफिस के लिए। तो किचन के काम निपटा के मैं आ गई हूँ स्वास्तिक के पास, और स्वास्तिक आजकल पलटने लग गया है ना थोड़ा थोड़ा, तो इसलिए हम लोग साइड में तकिया और ब्लैंकेट इस तरह से लगा देते हैं ताकि इधर उधर वो रोल ना हो सके और अपनी जगह पे रहे। तो अब बारी है स्वास्तिक के काम की। तो स्वास्तिक का काम करेंगे, मतलब कि सबसे पहले उसको हम सरसों का तेल लगाते हैं थोड़ा सा, और उसके बाद इसको नहलाएंगे और इसकी मालिश होगी। तो इसमें भी आधा एक घंटा लग जाता है करीबन। तो सारे काम निपटा के मैंने भी नहा लिया है, स्वास्तिक के कपड़े भी वॉश कर लिए हैं, और ब्रेकफास्ट करने से पहले आ, मैं दिया बत्ती करूंगी। और हस्बैंड जो है स्वास्तिक की मालिश करके उसको पाँच मिनट के लिए धूप सिकाने के लिए ले गए हैं, क्योंकि हल्की हल्की सी ठंड रहती है और यहाँ का टेम्परेचर मॉर्निंग में बहुत अच्छा रहता है, उतनी ज़्यादा गर्मी नहीं होती है और उतनी तेज़ धूप भी नहीं लगती है। तो यहाँ पे मैं दिया बत्ती कर लूँगी। और ये रुई जो है ना, मम्मी ने, मेरी मम्मी लाई थी नामकरण के टाइम पे, और हमारे घर पे कपास का पेड़ है, तो ये हमारे पेड़ की कपास है, एकदम शुद्ध कपास। इसमें बीज भी ऐसे ही रखे हुए हैं कपास के, तो हम इसी का यूज़ करते हैं दिया बत्ती करने के लिए, और ये बहुत ही शुद्ध मानी जाती है। तो इसलिए मार्केट वाली रुई का हम लोग बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि घर की कपास काफ़ी हो जाती है। और बस दिया बत्ती हो चुकी है और उसके बाद वापस चलते हैं किचन में। तो ब्रेकफास्ट बनाने से पहले मैं हस्बैंड का टिफ़िन बॉक्स पैक करके रेडी कर दूंगी, क्योंकि ब्रेकफास्ट करने के बाद वो तुरंत निकल जाते हैं, फिर उनको लेट होता हो जाता है अदरवाइज़। तो अभी I think नौ सवा नौ बजे का टाइम हो रहा है। तो एक टिफ़िन में मैं दही मतलब रायता जो मैंने बनाया था प्लेन वाला वो पैक कर दूँगी। रायता रायता वो है ना फ्रिज में रख देंगे तो इसलिए ख़राब नहीं होता है। बाकी एक में मैंने राजमा कर दिया है और एक में मैंने राइस। तो रोटी कभी कभी लेके जाते हैं हस्बैंड, मैं बहुत कम देती हूँ, वो लेके नहीं जाते हैं। जैसे कभी सब्ज़ी हो गई तो उसके साथ मैं रोटी पैक करके दे देती हूँ। तो बस Tifin Box रेडी हो चुका है और इसके बाद हस्बैंड के लिए मैं ब्रेकफास्ट रेडी करूँगी। तो यहाँ पे पराठे सेक दूँगी उनके लिए, बाकी मेरे लिए तो दलिया ही है। तो फटाफट पराठे सेक लेंगे, हस्बैंड को मैं ब्रेकफास्ट दे दूँगी, मैं अपना ब्रेकफास्ट करूँगी और उसके बाद हस्बैंड ऑफिस के लिए चले जाएंगे। तो हस्बैंड जब तक घर पे रहेंगे, वो स्वास्थ्य के पास रहते हैं, उसको देखते हैं, तब तक मैं घर के सारे काम निपटा लेती हूँ। कोशिश करती हूँ कि हस्बैंड के जाने से पहले मोस्ट ऑफ the काम मेरे कंप्लीट हो जाएं। बाकी बर्तन वगैरह भी कर लेती हूँ मैं कभी-कभी। तो इस तरह से मॉर्निंग में मेरा टूर रूटीन रहता है, बहुत ही ज़्यादा बिजी शेड्यूल रहता है। तो व्लॉगिंग करते टाइम ना कभी-कभी मैं भूल जाती हूँ कि मुझे व्लॉग स्टार्ट भी करना है, मैंने व्लॉग स्टार्ट किया था, कंटिन्यू भी करना है। तो इस तरह से रहता है, कोई कोई क्लिप मिस हो जाती है, कोई कोई रूटीन जो है मैं शूट ही नहीं कर पाती हूँ। तो इस तरह रहता है, मतलब कोई प्रॉपर मैं शूट नहीं कर पाती हूँ, तो यही है। तो अभी हस्बैंड जो है ऑफिस के लिए जा चुके हैं और स्वास्तिक ना दस पंद्रह मिनट के लिए सोया होगा मुश्किल से, फिर उसको थोड़ा सा इरिटेशन हो रहा था, नींद खुल गई थी, तो मैं उसको पकड़ के इस तरह से घुमाऊंगी और ऐसे ही उसको नींद आ जाएगी। तो इस तरह से करना पड़ता है। बीच में काम छोड़ के मैं आ गई थी, बाकी मैं इस टाइम पे ना किचन के काम कर रही थी, बर्तन वगैरह क्लीन कर रही थी, लेकिन काम छोड़ के पहले मैं स्वास्तिक को देखूंगी और उसके बाद किचन के काम निपटाऊंगी। गुड इवनिंग एवरीवन, शाम के साढ़े चार बज गए हैं और मैंने अर्ली मॉर्निंग में ये व्लॉग स्टार्ट किया था, लेकिन ना उसके बाद मैं कंटिन्यू नहीं कर पाई क्योंकि घर के इतने सारे काम हो गए थे और फिर मतलब मैं थक भी जाती हूँ, तो मैं ना आजकल सो जाती हूँ, या, या तो मैं सुबह सो जाती हूँ ब्रेकफास्ट वगैरह सारे घर के काम करने के बाद, घर के काम जल्दी हो जाते हैं, फिर मैं सोचती हूँ क्या करूँ, तो थोड़ी देर लेट जाती हूँ, फिर नींद आ जाती है, तो ऐसा रहता है। तो लंच वगैरह करके स्वास्तिक और मैं फिर से दोबारा सो गए। स्वास्तिक अभी देखो कैसे देख रहा है कैमरे में, तो इसको कैमरा कम दिखाना है, नहीं तो फ़ोन की आदत लग जाएगी, तो आ, मैं थोड़ा सा अवॉइड कर रही हूँ। तो अभी ना साढ़े चार बज गए हैं और आजकल थोड़ी सी गर्मी होना स्टार्ट हो गई है इस वाले रूम में, मतलब डायरेक्ट धूप तो नहीं पड़ती है, ऊपर से धूप आती है, तो कमरे के अंदर धूप नहीं आती, लेकिन उमस तो होती है ना, तो इस टाइम तक काफ़ी उमस रहती है और शाम को भी उमस हो जाती है। तो बाहर पे थोड़ा सा वॉक करने जाएंगे थोड़ी देर के बाद, अभी तो नहीं, अभी तो वैसे ही गर्मी हो रही है, धूप भी है। और डिनर मुझे प्रिपेयर करना है थोड़ी देर में। और न्यू फ़ोन, न्यू फ़ोन जो मैंने लिया था, ये वाला सैमसंग गैलेक्सी एफ ट्वेंटी थ्री जो मेरा है, काफ़ी अच्छा चल रहा है। ये मैंने व्हाट्सअप कॉलिंग और पर्सनल यूज़ के लिए रखा है क्योंकि घर से वीडियो कॉल वगैरह आता है तो मैं उसी में मतलब एक ही फ़ोन से वीडियो कॉलिंग भी करूँ, एक ही फ़ोन से व्लॉगिंग भी करूँ, तो उतना टाइम मैनेज नहीं हो पाता है। तो इसीलिए मैंने सोचा मैं एक पर्सनल फ़ोन क्या मतलब पर्सनल यूज़ के लिए एक अलग फ़ोन ले लेती हूँ, तो इसीलिए मैंने ये लिया। तो ये मुझे काफ़ी सही लग रहा है और बहुत ही कन्वीनियंट भी लग रहा है मुझे इसको यूज़ करने से।
तो कल भी जैसे स्वास्तिक जो ना हम लोग वीडियो कॉल तो डेली करते हैं घर पे आ, मेरी मम्मी लोगों को भी और इन लॉज को भी। तो जैसे ही मदर इन लॉ की वीडियो कॉलिंग में मतलब बात होती है ना मम्मी की तो मम्मी की आवाज़ तो पहचानता है। मम्मी तीन महीने यहाँ रह के गई थी तो मम्मी की आवाज़ सुनते ही इतना खुश हो जाता है ना, हाथ पैर मारने लगता है। तो अभी भी ये मम्मी की आवाज़ को भूला नहीं है, एकदम पहचान जाता है जैसे मम्मी की आवाज़ आती है। तो बहुत खुश होता है और मुझे भी अच्छा लगता है। हम लोग वीडियो कॉलिंग के थ्रू बात करा लेते हैं और मम्मी भी कहती है कि रोज़ एक बार मुझे दिखा दिया करो स्वास्तिक को। मम्मी अभी भी काफ़ी मिस करती हैं इसको, बहुत याद आती है और हम लोगों को भी बहुत याद आती है। भले ही हमारा रूटीन थोड़ा सेट हो गया है, एडजस्ट हो गया है और मम्मी को गए हुए पंद्रह दिन हो गए, लेकिन थोड़ी सी याद आती है आजकल भी, क्योंकि अंदर ही अंदर अकेले अकेले ना किसी किसी टाइम पे लगता है, मम्मी होती तो ठीक रहता है यहाँ पे। चलो कोई बात नहीं, फिर कभी आ जाएंगे वो लोग, कुछ महीनों में तो आ ही जाएंगे, नहीं तो फिर हम ही लोग घर चले जाएंगे। तो स्वास्तिक जो है अभी कैमरे में देख रहा है और इसकी नजर टक-टुक नजर पे ही है। क्या देख रहे हो, क्या देख रहे हो बेटू, क्या देख रहे हो? तो इसने पलटना शुरू कर दिया है ना, तो मैं इसको इस तरह से सुलाती हूँ और जब मैं इसको Kitchen में छोड़ के जाती हूँ तो पिलो लगा देती हूँ या तो फिर अपने साथ लेके जाती हूँ, क्योंकि बच्चों को अकेले छोड़ने में डर रहता है। मम्मी लोग भी फ़ोन करके कहते रहते हैं कि इसको ना अकेले मत छोड़ना, तकिया लगा के रखना और देखते रहना इसको। तो इसीलिए मैं इस तरह से करती हूँ। और अगर जैसे कुछ टाइम बाद ये अच्छे से पलटने लगेगा तो हम लोग सोच रहे हैं कि कुछ नीचे गद्दा वद्दा बिछाने वाली सेटिंग हम लोग कुछ करें, सोच रहे हैं अभी कुछ मतलब ऐसा कुछ किया नहीं, इम्प्लीमेंट करने का नहीं सोचा है। ऐसा कुछ होगा तो कहाँ पे करेंगे, कहाँ पे होगी जगह, क्योंकि घर पे इतना सारा सामान हो गया तो हम नीचे गद्दा बिछा के इसके लिए कहाँ पे सेटिंग करेंगे। तो आप लोग मुझे आइडिया दे सकते हो कि किस तरीके से किया जा सकता है। शाम के पाँच बज रहे हैं और डिनर मैंने पहले ही बना के रख लिया है। तो डिनर बन चुका है मेरा, आटा भी तैयार करके रख लिया है। तो अब मुझे ना क्या करना है, बहुत दिन से स्वास्तिक को दिखाती हूँ, वो एक जगह देख रहा है और खुद ही खुद बातें करते जा रहा है और खुश भी हो रहा है, तो अपना टाइम पास कर रहा है। तो मैं क्या कर रही हूँ, ये मखाने काफी दिन से रखे हुए ना, तो ये रोस्ट करती हूँ, ऐसे रखे हुए थे और मैं खाना भी भूल जाती हूँ। फिर क्या होता है उसी टाइम पे रोस्ट करके खाने का मन नहीं करता, आलस आता है, तो इसलिए पहले से रोस्ट करके रखो ना तो फिर फटाफट खाने के लिए भी ठीक रहता है और टाइम भी बचता है। तो इसलिए मैं रोस्ट करती हूँ घी में। वैसे ड्राई रोस्ट भी करती हूँ मैं किसी किसी टाइम पे, आज मैं घी में रोस्ट करने वाली हूँ इसको। घी में फटाफट भी हो जाएंगे और टेस्टी भी लगेंगे।
स्वास्तिक को ना स्ट्रॉलर में नींद आ गई है, ये सो गया है। तो अगर मैं इसको उठा के बेड पे सुलाने की कोशिश करूँगी तो ये फिर से उठ जाएगा, तो इसलिए इस पे ऐसे ही सोता है आराम से। और इसको ना, इसमें बहुत अच्छी नींद आ जाती है, तो इसीलिए हम लोग इसको, मतलब जब इसको नींद आ जाती है ना, हम लोग उठाते नहीं है, ये आराम से सो जाता है इसमें। तो मखाने हो चुके हैं और मैं चाय बनाती हूँ अपने लिए, और कुछ काम तो है नहीं, कपड़े फोल्ड करने हैं बस। तो जब स्वास्तिक सोता है ना, आ, मतलब जब बहुत ज़्यादा इरिटेट होता है, सोता नहीं, तब मैं सोचती हूँ ये कब सोएगा, तो थोड़ी देर थोड़ी देर सो जाता तो मेरा आराम हो जाता। और अभी सो गया है और मुझे कुछ काम नहीं करना है, तो मैं सोच रही हूँ क्यों सो गया है, जल्दी से उठ जाए, तो इसके बिना मन नहीं लगता है मेरा। तो बस यही हैबिट हो चुकी है और ये लाइफ का एक पार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे चाय लेके मैं आ गई हूँ हॉल में, और जैसे ही मैंने स्टूल निकाला ना तो इस स्टूल की थोड़ी सी आवाज़ हो गई और स्वास्तिक की नींद एकदम से खुल गई। इसकी नींद बहुत ही कच्ची है, जैसे मेरी नींद खुल जाती है ना, थोड़ी सी आवाज़ होने पे नींद खुल जाती है, वैसे ही इसकी हैबिट भी है। तो जब से स्वास्तिक हुआ है हम लोग घर पे ना बहुत कम आवाज़ करने की कोशिश करते हैं, टीवी भी एकदम हल्की वॉल्यूम पे चलाते हैं, इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखते हैं। लेकिन इस टाइम पे स्टूल की हल्की सी आवाज़ हो गई थी तो एक उठ गया है। तो मैं इसके साथ बातें भी कर रही हूँ और चाय वगैरह भी लूँगी और थोड़ी देर मैं इसको इसके बाद बाहर घुमा के लेके आऊँगी फ्रेश फ्रेश एयर में। शाम के टाइम पे अच्छा रहता है बाहर का एनवायरनमेंट। टाइम पे ना बाहर काफ़ी रौनक रहती है क्योंकि दिन भर सब लोग अंदर रहते हैं। जैसे सर्दियों में इसका उल्टा होता है, सर्दियों में सब लोग दोपहर में बाहर रहते थे, सुबह शाम अंदर घुस जाते थे क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा होती थी। लेकिन गर्मियों में दोपहर में बहुत गर्मी होती है तो बाहर कोई भी नहीं निकलता है, एकदम शांति रहती है, एकदम शांत वातावरण रहता है। और शाम को इतनी चहल पहल रहती है ना, सब लोग बाहर ही बैठे रहते हैं, बच्चे साइकिल चला रहे हैं, कोई घूम रहा है, कोई बातें कर रहा है बैठ के। और स्वास्तिक और मैं भी करीबन पंद्रह बीस मिनट बाहर घूम के आए। इसको मैं डेली घुमाती हूँ आजकल, बाहर जाके बहुत ज़्यादा खुश होता है। एक तो अंदर गर्म होता है और बाहर अच्छा लगता है, ठंडी हवा चलती है इस वजह से भी, और फिर बाहर पेड़ पत्तियाँ फूल पक्षी सब चीज़ों को देखता है ये, तो एक्सप्लोर करता है और उनको देख के बहुत खुश होता है। तो अभी थोड़ा सा इरिटेट हो रहा है क्यों मैं, क्योंकि इसे मैं अंदर ले आई हूँ और अब थोड़ी देर में अंधेरा भी होने वाला है। और इसको पकड़ के ना फिर आ, थक जाती हूँ मैं, एक हाथ मेरा थक जाता है पकड़ पकड़ के। स्ट्रॉलर भी लेके गई थी मैं, स्ट्रॉलर में भी बहुत ज़्यादा दूर नहीं लेके जाती हूँ मैं, अंदर ही अंदर घुमाती हूँ। बच्चे के साथ में अकेले आप नहीं जा सकते हो ना ज़्यादा दूर तक, परेशानी रहती है, दिक्कत होती है, तो इसीलिए मैं बाहर नहीं घुमाती हूँ उसको ज़्यादा, सिर्फ बरामदे के अंदर ही अंदर घुमाती हूँ। काफ़ी स्पेस है अंदर। आजकल हम लोग स्कूटी वगैरह कोई रखते नहीं है, जब से स्वास्तिक हुआ है तो सबने स्कूटी रखना बंद कर दिया है, तो सारा स्पेस स्वास्तिक के लिए खाली हो चुका है। तो सिर्फ और सिर्फ स्वास्तिक का स्पेस है, वहाँ पे हम स्वास्तिक को घुमाते हैं, मॉर्निंग में थोड़ी देर धूप सिकाते हैं, तो वो स्वास्तिक के लिए है स्पेस।
कहता है कि अमित शाह है।